इतिहाद न्यूज को देखने से पहले सब्सक्राइब कीजिए हमार चानल को लाइक कीजिए और बेल आइकाउन पर क्लिक कीजिएगा अस्सलाम अलेकुम रहमतुलाई बरकातु इतिहाद में आप सबी का खायर मगदा में अहम खबरों पर एक नज़र जिनकी फितरत में ही जहर फैलाना हो वो आच्छी बात कर नहीं सकते हैं ऐसा कहा जाता है लहाज भाजपा काईद या सी शुरपा ने मुसल्मानों को हम किसी हाल में टिकट नहीं देंगे कहकर एक तरह से मुसल्म मुखालिफत किस हद तक करते हैं इसका सबूत पेश किया अब यह समझने के लिए कोई बहुत बड़ा ग्यानी या तो फिर इलमी दानी शुरू होने की जुरूत नहीं है कि भाजपा काईद मुसल्म दुश्मानी की सियासत खेल कर अवाम को गुमराह करते रहते हैं वैसे भारत एक सक्यूलर मुल्क है यहां सभी धर्मभाशाद जात पात को बरावर नजर से देखने का होकम समविदान याने हिन देता है पर इक्तदार पजीर हुकुमत हर लमहा किसी न किसी थरत से मुसलिम माशरे को निशाना बना कर अक्सरियत तबके को खुश करने की कोशिश में लगी रहती एक बार फिर अपनी सोच और फिक्र का इजहार करते हुए या सीश्वरपा ने मुसलमानों को टिकट नहीं देंगे कहते हुए आगे कहा कि किसी शंकराचारी के शागीर्थ को तो टिकट दे सकते हैं किसी संगोली रायनना के शागीर्थ को टिकट दे सकते हैं किसी चन्नमा के शागीर्थ को तो दे सकते हैं पर कतई तोर पर मुसलमानों को नहीं दे सकते हैं सवाल यह उड़ता है कि आखिर यह बात कहने के क्या जोरूत थी लिहाज आवाम में इस जुम्ले को लेकर भी चर्चा हो रही है और यह का जा रहा है कि आने वाले पार्लमान इंतखाबात में फिर से हिंदु-मुस्लिम का घिनोना केल केल कर समाज को बांटना और सियासी बेरोजगारी पर खामोशी किसानों के खुदकुशिक गिर्थी महिशत और भी दिगर मसाहिल से अवाम दो-चार है वैसे भी मुल्क के हर हिस्से के अवाम को तवील नजरी के साथ सोचना होगा कि महंगाई भूक मरी गरीवी बेरोजगारी पर सवाल पूछे जाए और इस ने यह जुमले आज बेलगाम सरकीट हाउस में साफियों के सामने कहें क्या बेलगाम शहर तरकी की रहा पर गामजन है यह सवाला आम आवाम के जहन माना इसलिए भी जरू है कि बेलगाम जिला में कई वजीर है स्मार्ट सिटी का काम बहुत धीमी रफतार से चलने का बहुत सालों से बंद है इसी कई सड़के आधी अदूरी महिनों से बंद नजर आ रही है मास्क हेलमेट पर जुर्माना वसूल तो किया जा रहा है पर सवारियों के लिए बहतर सड़क का इंतदार तवील होता जाय रहा है सियासी काईद सियासत और तरक्याती कामों की कीमत तो वैसे भी आवाम को ही चुकानि पड़ती है बलगाम जिलो वैसे भी करनाटक में सब से बड़ा जिला कहा जाता है पर अब इसके भी दो टुगडे करने की चर्चा जा रही है अगर दो भीधिर के बलगाम सिल्हों इदो ब्योगोड़ नायवreiben का लुग्या में की बेलगाम पर यडरोपा की महरबानी आखर किस बनियाद पर है ये भी सोचने की बात है जो भी हो कहीं वजीर बेलगाम जिला के होने के बाद भी तरक्याती कामों के रफ्तार धीमी क्यों ऐसा भी सवाल आवाम की जाने के पूचा जा रहा है जल्द एक बार फिर रियासिती व साफ सफाई के साथ रखने की कोशिश कार्पोरेशन की जानिब से जा रही है वैसे अक्सर कच्रा उठानी वाली गाड़ी सुबह आती है पर देखा ये जा रहा है कि कुछ लोग दो पहर के बाद भी सड़कों पर कच्रा फैंकते वे सफाई का खयाल नहीं रखते है पर कार्पोरेशन का आमिला के साथ गश्ट करता रहेगा क्योंकि एक कुछ जगों का पता लगा लिया गया है जहां पर रात में पहले जाता है अब पर जुरमाना लगाया जाएगा बरोज बुद्ध मीटिंग तलब फरमाई गई थी जिसमें कार्पोरेशन के आलापसर और कुछ महलों में सुबह कचरा साब करने के बाद भी दोपर और रात में कचरा फैंक दिया जाता है लिहाज़ दोपर को भी कचरे की गाड़ी गश्ट करेगे रात में कचरा फैंकने वालों पर जुर्माना लगाया जाएगा मिटिंग में महांतेश नरसनावर और संजे कोड़ के जेरे मात्य हत अंजाम दी गई तीप सुल्तान नगर हुंचानटी की सड़क बेहत खराब है यहां से सवारियों को लेकर जाना काफी दुश्वार होता जा रहा है कहीं बार फरियाद दर्ज करने के बावजूद भी इस तरफ तवज्जों नहीं दी जारी तरकियती कामों का किसी को भी ख्याल नहीं रहा ता पिछले कहीं सालों से सड़क का काम नहीं हुए लहाजा फ़ज़ी तोर पर सड़क की मरमत को अंजाम दे या तो फिर नहीं सड़क बनाए कई बार सवारियों के गिरने से हाग साथ पेश आते हैं कहीं अफराज चदीद भी हुए हैं जल्द जल्द काम को शुरू करने की मांग टिपू सुल्तान नगर के शेरियों किये हैं क्या वाकई हुकूमत परेशान जदा अवाम की मांग को मुकमल करेगी यह तो आने वाला वक्त ही बता देगा खबरों को सिलसला यूही चलता रहेगा देखते हैं इत्त